दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। ये देखिए केजरीवाल जी का रोजाना प्रोपेगेंडा करना, रोजाना ड्रामा करना, एक और ड्रामा कर दिया। वैसे भी दिल्ली में ड्रामा कम हो गया है अब, बंगाल और महाराष्ट्र में वहाँ पे कल्चर है, वहाँ पे दिल्ली में ड्रामा कम हुआ है, मगर चूंकि एक बहुत बड़ा ड्रामेबाज आ गया, इस कारण सभी ने ड्रामा बंद कर दिया। अब देखिए केजरीवाल जी का नया ड्रामा सुनिए। Arvind kejriwal ने BJP पे साधा निशाना, कहा मुझे इसके लिए नोबेल पुरस्कार मिलना चाहिए। आपका आरोप है कि दिल्ली सरकार को एक मुश्त निपटान योजना में बाधा उत्पन्न हो गई है, क्योंकि शहरी विकास सचिव मंत्रिपरिषद के समक्ष प्रस्ताव पेश करने से इनकार कर रहे हैं। इसके अलावा केजरीवाल ने कहा कि हमने स्कूल कॉलेज के कंस्ट्रक्शन में बहुत बड़ा काम किया है, गरीब बच्चों को शिक्षा मुहैया कराई और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की शिक्षा मुहैया कराई। केजरीवाल पहले ये भी कहते थे कि वर्ल्ड में नाम है कि टॉप की एजुकेशन पे, तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि मैंने इतना काम किया है, मुझे जो है नोबेल मिलना चाहिए। किसको? आप पार्टी को नहीं, मार्लेना जी को नहीं, मनीष सिसोदिया जी को नहीं, खुद को मिलना चाहिए। और उनको क्या मिलनी चाहिए? जेल। मतलब सिसोदिया जी के लिए जेल, जैन साहब के लिए जेल, सबके लिए जेल, संजय सिंह को जेल, नायर को जेल, इनको क्या मिलना चाहिए? नोबेल। नोबेल किस बात का मिलना चाहिए? कि वियतनाम के पत्थर लगे हैं, इनकी वाइफ ने वियतनाम के, मैडम सीएम शीश महल में रहते हैं, इस कारण नोबेल मिलना चाहिए। खुद को नोबेल, अगर ऐसे नोबेल मिलना, मिलता रहा तो कल को लोग कैसे कह सकते हैं नटवर लाल को दे दो, तेलगी को दे दो, सजा याफ्ता लालू यादव को दे दो नोबेल। भाई नोबेल का अपना होता, मैं आपको नोबेल के बारे में बतला दूं, पांच बार ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लिखा, पांच बार महात्मा गांधी को, पांच बार नेहरू जी ने, संयुक्त राष्ट्र संघ की अध्यक्षा थी पंडित विजय लक्ष्मी, जिनकी बहुत चलती थी, उन्होंने बहुत कोशिश की महात्मा गांधी के लिए, विचार नहीं किया गया महात्मा गांधी पे। अंदाज लगा लीजिए, बहुत शर्म की बात है, आज तक ये बात बताई नहीं गई। महात्मा गांधी पांच बार सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, उसके बाद कैप्टन लक्ष्मी सहगल जो संयुक्त राष्ट्र संघ के, इंदिरा जी गुटनिरपेक्ष आंदोलन की अध्यक्ष हुई, उन्होंने कोशिश की, जवाहरलाल नेहरू ने कोशिश की, मगर नहीं, मार्शल टीटो, नासिर, इन लोगों ने कोशिश की, नहीं मिला। इनको मिल जाए, किस लिए मिल जाए? इन्होंने तो कुछ किया नहीं, महात्मा गांधी ने तो बहुत कुछ किया था।
और ये नोबेल पाए रहे हैं। अब ये नोबेल चाय किसका है, ये एक बड़ी बात है। ये किस पे नोबेल इनको दिया जाए? एक के साथ एक दारू फ्री करा दी, इस बात का दिया जाए, या वर्ल्ड के सबसे बड़े साकी हैं। अरे लोग कहते थे नवाब थे पहले यहाँ पे, लखनऊ नवाब, मार जगह के नवाब, वो दारू पिलाते थे, बड़ी बड़ी पार्टियाँ होती थी। इन्होंने खैर इसमें कोई शक नहीं, पूरी दिल्ली को शराबी बना दिया, एक के साथ एक फ्री कर दिया। क्या इस पे इनको दिया जाए, या इतना बड़ा घोटाला कर गए इस पे दिया जाए, या इस पे दिया जाए स्वास्थ्य के नाम पे फर्जी बिल, फर्जी अकाउंट, फर्जी इलाज, और किसी का नहीं हुआ, जिसके नंबर निकले सब गलत निकले, क्या इसलिए इनको दिया जाए कि इन्होंने एक चीज़ और कर, दारू पीने वालों की उम्र 25 से 21 साल कर दी थी रिटेल में, और बच्चा भी जाता था तो उसको मिल जाता था, लेडीज़ भी गई उसको भी मिल जाता था, अगर 8 साल का बच्चा भी गया वो कहे पापा ने मंगाई तुरंत लीजिए, और 3 बजे तक मुहैया होती थी शराब। इसके अलावा ऑनलाइन भी मिल जाती थी, एक के साथ एक फ्री। इसके लिए क्या इनको दिया जाए? किसके लिए दिया जाए? क्या स्वास्थ्य के साथ जो खिलवाड़ किया उसके लिए दिया जाए, या जो इन्होंने गंदी हवा को इतना गंदा कर दिया कि आप समझ लीजिए कि कोर्ट से नहीं कहा कि दिल्ली की हवा इतनी गंदी कर दी थी इन्होंने और पंजाब ने, इसलिए दिया जाए। या फिर बाढ़ में जो है पूरी दिल्ली पता चला घिरने वाली थी, उसके लिए इनको दिया जाए, या गंदा पानी सप्लाई कर रहे हैं क्या इसलिए दिया जाए, पूरे उसमें दिल्ली में धूल ही धूल है, क्या इसके लिए दिया जाए? किसके लिए? दिल्ली जल जल बोर्ड का जो खुद चेयरमैन है, अध्यक्ष है, खुद चेयरमैन, उसी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहा और कह रहा कि मैं एक मुश्त समाधान, बिल जो बढ़े, ये चेयरमैन है, यही इनकी सरकार, इनका मंत्री, और इन्होंने ही इन्हीं के आदमियों पर बढ़वाए बिल। आप पार्टी ने, और आप पार्टी बिल कम भी, अभी एक मुश्त समाधान हो जाए। एक मुश्त का मतलब ये नहीं कि सब फ्री, सबको पैसा। अभी एक माता जी से पूछा गया, उनका वो भी वायरल हो रहा है कि माता जी क्या यात्रा पे गई थी आप? तो उन्होंने बताया, माता जी ने कहा कहीं नहीं गई थी, कहीं नहीं गई थी, सवा लाख रुपया बिजली का बिल पे पेमेंट करने गई थी। ये पोजीशन इनको, तो इनको किस बात का दिया जाए ये इनसे पूछा जाए, या फिर इन्होंने क्या ऐसा क्या कर दिया है कि जो इनको आज़ाद भारत की सबसे करप्ट पार्टी है इनकी, आज़ाद भारत की सबसे करप्ट, जिसके लिए कोर्ट ने कहा हो कि इनको लेकर के इनको भी पार्टी बनाइए। अब देखिए नोबेल मिला किसको? अभिजीत बनर्जी को मिला। किस पे मिला? अभिजीत बनर्जी को मिला, अ, अभी इस, इसमें न्यूज़ पे मिला जो अभी लेटेस्ट में। उसके अलावा मिला मदर टेरेसा जी को मिला, वो 1979 में था। अभिजीत बनर्जी को जो मिला था 2019 में, वो इकोनॉमिक्स में मिला था। तो इनको कोई नॉलेज है कि अमर्त्य सेन की तरीके विद्वान हैं ये?
ये विद्वान है। हाँ, मानते हैं रावण के बाद, त्रेता के बाद अगर कोई विद्वान हुआ है तो उसमें ये है, मगर रावण के दस सर थे, इनके जो हैं इनके कई सर हैं, कई सर हैं। दूसरी आपको बताना है, कैलाश सत्यार्थी जी को मिला 2014 में शांति के लिए। इन्होंने शांति का क्या काम किया? जब से दिल्ली में आए हैं तो अशांति ही फैली हुई है। दारूबाजों की ये पोजीशन थी, दिन रात घूमा करते थे, कितने लोग मर गए थे, कितने लोग, कितने का पैसा, बस वालों की पेंशन नहीं मिली, मीटर घोटाला, कहीं कोई घोटाला, पता चला दवाई के नाम पे कुछ नहीं, ये हुआ इंटरनेशनल लेवल पे। अभी ये वो आपको बतला रहे हैं कि सौरभ भारद्वाज केजरीवाल जी ने कहा वो कर्नाटक से मंत्री आ रहे हैं, उनको ले करके आओ, वहाँ से रिसीव करना, ले करके आना। तो उनके साथ जो अधिकारी आए बोले ये क्या है, दवा खाना है या बूचड़ खाना है? तो बाद में चुप हो गए। फिर केजरीवाल ने डांटा कि तुमने ठीक से डील नहीं किया। ये पोजीशन इनके दवा खाना की। अब आपको बता रहे हैं जिनको जिनको मिला है, वेंकट रमन जी को मिला है, चंद्रशेखर जी को 2009 में केमिस्ट्री पे मिला, बी एस नायपॉल को मिला उनके बुक रिव्यू पे मिला, और अमर्त्य सेन को मिला इकोनॉमी पे मिला उन्नीस सौ अट्ठानवे में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में मिला। और दुनिया का इतना बड़ा वैज्ञानिक और प्रधानमंत्री किसको बनाया गया? मनमोहन सिंह को। जबकि मनमोहन सिंह से अमर्त्य सेन बहुत विद्वान थे, उन्होंने india की इकोनॉमी और बांग्लादेश की इकोनॉमी पे वो किया था, उस पे उन्हें नोबेल मिला था। मगर इस देश का दुर्भाग्य था कि राजीव गांधी अमर्त्य सेन की कला को नहीं जान पाए, किसकी, सैम पित्रोदा की और, और मनमोहन सिंह को लेकर, जबकि अमर्त्य सेन इनसे कई गुना ज़्यादा विद्वान थे उस समय अगर आ जाते। अब देखिए दिल केजरीवाल जी सार्वजनिक रैली में भी एक कर रहे हैं, और रैली में लोग ज़्यादा नहीं, उसमें भी अपने को पुरस्कार के लिए नोबेल का ये अपने लिए कह रहे हैं। असल में वजह यह है कि ये जाना चाहते हैं, इनको एक प्रमाण पत्र मिलने वाला है और ये जेल के उसमें सलाखों के पीछे जाएंगे, इसलिए अब अगर इनको दिया जाए कहाँ दिया जाएगा? अपना ठिकाना भी तो आगे कहते हैं, शीश महल में भेजेंगे कि इनके वहाँ वाले घर में भेजेंगे कि हरियाणा वाले घर पे, कहाँ पे, या जेल पे। मगर इन नोबेल के लिए इस समय इतने उतावले हैं कि पूछिए नहीं। और नोबेल के लिए चाह रहे हैं। आपको बतलाना है कि महात्मा गांधी को जब नहीं मिल पाया, इंदिरा गांधी ने बहुत कोशिश की, बहुत कोशिश की इंदिरा गांधी ने। आप फीडल कास्ट्रो जिंदगी भर इंदिरा जी के नोबेल के लिए पैरवी करते रहे, जिंदगी भर पैरवी। रसिया ने पैरवी की थी, नहीं मिला नोबेल, नोबेल नहीं। चूंकि नोबेल के लिए काबिलियत होनी चाहिए। राजीव गांधी ने कोशिश की और राहुल की तो खैर नोबेल शायद को कभी मिल जाए, किसी को जार सोर्स वगैरह दिला दें तो बात अलग है, वो भी संभव नहीं। अब आप समझ लीजिए क्या पोजीशन है। अजय माकन ने स्पष्ट कहा है कि लिक्कर गेट, घी गेट, इन सब के घोटाले वाले आदमी को इनके लिए कहा है, मतलब इनकी पार्टी के विरोधी कह रहे हैं कि ऐसे आदमी से Congress अगर टच में रहेगी तो Congress नुकसान में हो जाएगी गोवा गुजरात में। और ऐसा आदमी अपने लिए नोबेल के लिए सोच रहा, जिस पे आप समझ लीजिए कि सारे लीडर जो हैं या विपक्ष के इनके खिलाफ हैं। कोई भी अभी इनको किसका मिलेगा, केमिस्ट्री का मिलेगा, फिजिक्स का मिलेगा, शांत का मिलेगा। रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल मिला था, किसमें मिला था? उनकी पोएम पे मिला था, उनकी किताब में मिला था, गीतांजलि में। अब ये तो गनीमत रही। अब देखिए दो लाख अड़सठ हज़ार चार सौ अट्ठासी छात्रों पे एमसीडी का और एमसीडी के तीन लाख आठ हज़ार दो सौ तीन छात्रों को जो वैधानिक लाभ मिलना था, जो इन्होंने कहा था कि पेन और बुक तथा बैग वगैरह, किसी को कुछ भी नहीं मिला, किसी को कुछ भी नहीं मिला। खुद नोबेल चाह रहे हैं, किसी को जनता को कुछ नहीं दिया, पर अपने लिए नोबेल। अब देखिए सिसोदिया जैन के लिए क्या कहा था, आज के भगत सिंह हैं, उत्पाद शुल्क मामले में सीबीआई के सम्मन पर केजरीवाल सीबीआई द्वारा अपने उप मुख्यमंत्री को सम्मन जारी करने के बाद मुख्यमंत्री Arvind kejriwal ने केंद्र को साथ अपनी सरकार की लड़ाई लड़ाई को दूसरा स्वतंत्रता संग्राम करार दिया और आप नेताओं मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन की तुलना शहीद भगत सिंह से की। केजरीवाल ने यह भी कहा कि करोड़ों गरीबों की दुआएं उनके साथ। अब देखिए दारू बिकवा रहे हैं, दलाली खा रहे हैं, सब कुछ, और उसमें सब पकड़े जा रहे हैं बाकायदे सबूत, और उनके लिए क्या कह रहे हैं कि वो तो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी की लड़ाई, दारू बिकवा रहे हो, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी की लड़ाई लड़ रहे हो। अरे ये भी पूछा जाता है, अगर ये पूछ दिया जाए आप पार्टी में कितने लोगों के बुजुर्गों ने स्वतंत्रता संग्राम में हिस्सा लिया था, तो बहुत कम लोग निकलेंगे, जो बड़े वाले नेता हैं, इसमें कोई नहीं निकलेगा, इसमें कोई भी नहीं निकलेगा। और उनको भगत सिंह से तुलना करना है, आप सुन लिए, भगत सिंह से किसकी, मनीष सिसोदिया की, संजय सिंह की, जैन की, ये भगत सिंह है। और कर क्या रहे थे, घोटाले। ये है केजरीवाल का ओवर कॉन्फिडेंस के अपने को घोटाले से बचाने के लिए। ये, ये जब जेल चले गए तो अब ये चाह रहे हैं कि मैं जेल चला जाऊं, लोग कहें इनको नोबेल दे दो। अब देखिए क्या है, केजरीवाल जी क्या कह रहे हैं, delhi में स्कूलों और अस्पतालों के निर्माण को रोकने की कोशिश की, वे नहीं चाहते हैं कि गरीबों को उनके बच्चों के बराबर शिक्षा मिले। मैं ही जानता हूं कि मैं delhi में कैसे सरकार चला रहा हूं, मुझे मिलना चाहिए इसके लिए नोबेल पुरस्कार, लेकिन मेरे लिए आपका प्यार नोबेल पुरस्कार है, आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक ने कहा। मतलब एक आदमी इतने सब घपले के बाद कैसे सरकार चला रहा चला रहा है यही जानते हैं। सीबीआई भी बहुत कुछ जानती है, अरोड़ा भी बहुत कुछ जानते हैं, तमाम लोग जानते हैं, इतने घोटाले यही जानते हैं कैसे। ऊपर से ये ये भी बोल रहे हैं कि गरीबों को उनके बच्चों को पढ़ाने के लिए अभी कह रहे थे जितने सम्मन भेजोगे उतने स्कूल हम खोलेंगे। मतलब अगर पांच सम्मन भेजोगे तो पांच भेजेंगे। सम्मन के जवाब नहीं दे पा रहे हैं, सम्मन को नहीं ले रहे हैं, मगर नोबेल लेना चाहते हैं, सम्मन नहीं रिसीव करना चाहते हैं, नोबेल लेना चाह रहे हैं। तो आप समझ लीजिए इससे बड़ी बात क्या होगी। शायद ये बहुत भद्दा मजाक देश के साथ केजरीवाल कर रहे हैं। अब देखिए कितने बड़े दार्शनिक हो गए हैं केजरीवाल जी, अपने लिए नोबेल क्या कह रहे हैं, जेल की सलाखें और फांसी का फंदा। जिस समय सिसोदिया और संजय सिंह अरेस्ट हुए थे तो क्या कह रहे थे, जेल की सलाखें और फांसी का फंदा भी भगत सिंह के दृढ़ इरादों को डिगा नहीं सकता। भगत सिंह मतलब अपने उनको भगत सिंह बता रहे हैं और खुद को नोबेल वाले मान रहे हैं। यह आज़ादी की दूसरी लड़ाई है, मनीष और सत्येंद्र आज के भगत सिंह हैं। पिचहत्तर साल बाद देश को ऐसा शिक्षा मंत्री मिला है, पिचहत्तर साल बाद ऐसा शिक्षा, एक से एक अच्छे शिक्षा मंत्री आए, एक से एक अच्छे शिक्षा मंत्री आए, जिनके नाम की दिल्ली में सड़कें हैं। बड़ी ताजुब की बात है कि केजरीवाल को ये भी नहीं मालूम और एक राज्य के शिक्षा मंत्री को बता रहे हैं कि पिछहत्तर साल बाद देश को ऐसा शिक्षा मंत्री मिला है जिसने गरीबों को अच्छी शिक्षा दी और उम्मीद जगाई। उज्जवल भविष्य के लिए करोड़ों गरीबों की प्रार्थनाएं आपके स्वास्थ्य साथ हैं। केजरीवाल ने ये ट्वीट में उस समय कहा था। अब आप अंदाज लगा लीजिए केजरीवाल का क्या है, पिछहत्तर साल बाद स्वतंत्रता के लिए काम किया, देश के लिए भगत सिंह। इसका मतलब क्या कहेंगे कि वास्तव में इनका क्या है, नहीं कहना चाहिए। क्या इनका इस समय वास्तव में अगर देखा जाए संतुलन जो है, जो सरकार का संतुलन तो बिगड़ ही गया है और भी संतुलन बिगड़ गया है। ये देखिए दूसरा वो Arvind kejriwal जी का, जब संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई थी तब इन्होंने क्या कहा था भड़क करके, और क्या कहा था कि चीन का नाम लिया था, चीन का। और क्या कहा इन्होंने, सुनिए। Arvind kejriwal, संजय सिंह, दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी संयोजक Arvind kejriwal गुस्से में हैं। उस समय बड़े गुस्से में सिर्फ शो कर रहे थे, गुस्से में नहीं, हकीकत है ये बहुत डर रहे हैं, कब जाना पड़ेगा। उनके निशाने पर हैं प्रधानमंत्री narendra modi और केंद्र की BJP सरकार। आप सांसद संजय सिंह की गिरफ्तारी पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए केजरीवाल ने कहा कि मोदी सरकार देश में आतंक फैला रही है, ऐसे माहौल में चीन जैसी चुनौतियों का कैसे सामना करना पड़ेगा। बताइए कितनी बड़ी चिंता चीन जैसे।
बोतल में जो शराब है, असली चिंता इनकी वो है कि उसका टैक्स राजस्व को ना मिल जाए, हमको मिल जाए, इसकी चिंता है। कैसे मीटर घोटाला कर लें, कैसे ये घोटाला कर लें, कैसे स्वास्थ्य विभाग में कर लें, कैसे कोई भी कॉलेज इन्होंने नहीं बनवाया, कोई भी इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट नहीं बनवाया, कोई भी ऑटोमोबाइल्स का नहीं बनाया, कोई बायोकेम का चाहते तो बनवा सकते थे, तमाम चीज़ें थी, कहीं कुछ नहीं। छोटे छोटे स्कूल, हम आपको बता रहे हैं, कई वार्डों में लोगों ने स्कूल बनवाए हैं, जाने कितनी महिलाएं ऐसी हैं जिन्होंने बनवा दिए, जाने कितने लोग हैं उन्होंने बनवा दिए। आर समान ने डी दयानंद ने नाम से कितने हैं, सनातन धर्म नाम से कितने हैं, करोड़ी मल नाम से कितने हैं, कितनी मशीनरीज के वो, इन्होंने कुछ भी नहीं किया। सिर्फ बस खाली क्या है, सिर्फ सिर्फ दिखावा, अपने लिए नोबेल और उनको भगत सिंह। कितनी बड़ी बात है, कायदे से इन चीज़ों पे इनके ऊपर एक जनहित याचिका दायर हो जानी चाहिए। इस बात की हो जाए कि देश को गुमराह कर रहे हैं और देश के साथ बहुत भद्दा मजाक है। अगर देखा जाए तो ये देशद्रोह के बराबर है। अपने लिए नोबेल जो व्यक्ति के लिए खुद मांगे, अगर इनको धोखे दे दिया जाए तो मालूम क्या कहेंगे, Rahul gandhi को नहीं नोबेल मिला था, सोनिया जी को नहीं मिला था, राजीव गांधी को नहीं मिला था, इंदिरा गांधी को नहीं मिला था, महात्मा गांधी को नहीं मिला था, जवाहरलाल नेहरू को नहीं मिला था, सब दुनिया भर का नाम गिनाए, मुझको मिल गया। अब आपको बता रहे हैं इनको मिलेगा जरूर। आपको बता रहे हैं, नोट कर लीजिए, नटवर लाल का नाम नहीं होगा, वो पता नहीं क्या करता था, मगर केजरीवाल का नाम जरूर लिखा जाएगा। किन अक्षरों से लिखा जाएगा वो एक बात है, मगर सोने से नहीं लिखा जाएगा, स्वर्ण अक्षरों से किस उससे लिखा जाएगा ये तो आगे ही पता चलेगा। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।